Hello everyone, welcome to PSR Competitive Math. आशा करता हूँ सभी अच्छे होंगे एंड आपके जो अपकमिंग एग्जाम्स है उसकी तैयारी भी अच्छे से कर रहे होंगे। जैसा कि आपको पता है कि CGL Tier-1 2021 की जो भी एग्जाम्स हुए थे उन सभी शिफ्ट को 21 शिफ्ट में हुई थी CGL 21 सभी शिफ्ट की Maths Solution मैं करवा रहा था, जो कि शिफ्ट वाइज मैं करवा रहा हूँ। अभी सभी वीडियो रिकॉर्ड हो गई लगभग, आप उसको प्लेलिस्ट में देख लेना, प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ चेकआउट आप कर सकते हो। अभी मैं करने वाला हूँ 13 April की शिफ्ट थर्ड, मतलब लास्ट शिफ्ट जो 13 April की थी उसे सॉल्व करेंगे हम लोग, ठीक है। आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए मैं बता दूं कि 11 April की शिफ्ट 1 2 3, 12 April की शिफ्ट 1 2 3 एंड 13 की शिफ्ट 1 2, यहाँ तक मैंने कंप्लीट करवा दिया था। अभी 13 की शिफ्ट थर्ड हम लोग सॉल्व करेंगे। स्टार्ट करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पे न्यू होंगे then make sure subscribe and press the bell icon, जिससे नोटिफिकेशन मिले एंड वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाए। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आपको अलजेब्रा का दिख गया है, काफ़ी आसान सा और रिपीटेटिव क्वेश्चन है। आपको पता है इसमें क्या करना होता है, आपको सिंपली फॉर्मूला लगाना है x cube plus y cube plus z cube equal to three A B C plus में, क्योंकि आपको यहाँ फाइंड आउट ये करना है तो आप एक्स क्यूब उधर ले जाओगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर यहाँ हो जाएगा बारह तिया छत्तीस माइनस में हो जाएगा, प्लस में यहाँ पर टू हो जाएगा, टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा, प्लस का यहाँ पर थर्टी थ्री हो जाएगा, थर्टी थ्री चार थर्टी सेवन सेवेंटी एट हो जाएगा, तीन चार सात सेवेंटी थर्टी सेवन, देखो मैं यहाँ लिख देता हूँ तीन थर्टी सेवन हो जाए, थर्टी सेवन, ठीक है ठीक है। तो इसको आप क्या करोगे, फटाफट इसको सॉल्व कर लो। ये आपको कितना हो जाएगा, माइनस का थर्टी सिक्स हो गया, प्लस का सेवेंटी फोर हो गया, मतलब थर्टी एट आपका उत्तर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बोला गया है कि कोई 9 डिजिट का नंबर है, ये आपका नंबर दिया गया nine M two three six five N four eight. बोला गया है यह डिविजिबल है किससे, 8 से और 11 से, मतलब 88 से डिविजिबल है ये। और बोला गया for the smallest value of N, N की छोटी से छोटी वैल्यू होनी चाहिए, लेकिन एम और एन क्या है आपका नेचुरल नंबर। नेचुरल नंबर मतलब क्या, पूर्ण संख्या, प्राकृतिक संख्या, जो कि कहाँ शुरू होता है 1 2 3 एंड ऑन, जीरो उसमें नहीं होता, ये ध्यान रखेंगे। सबसे पहले 8 का चेक कर लेंगे, 8 का यहाँ से यहाँ 3 चेक करेंगे तो यहाँ पे आप 0 रखे हुए तभी डिविजिबल है, बट 0 से नहीं जाएगा। फिर अगर 2 रखेंगे तो भी डिविजिबल है। तो एन का वैल्यू आपका यहाँ से आ गया 2। एम का वैल्यू निकालने के लिए क्या करेंगे, प्लस कर लेंगे, 9 2 11 6 17, 17 और यहाँ पे 2 जुड़ जाएगा, सत्रह दस सत्ताईस, ठीक, माइनस एम तीन पाँच आठ, आठ चार बारह, बारह माइनस एम, या तो 0 या 11 के मल्टीपल के इक्वल होना चाहिए। 27 में चला जाएगा तो 15 minus M equal to zero, M बराबर 15, जो कि पॉसिबल नहीं है क्योंकि सिंगल डिजिट होना चाहिए। अगर 11 लेंगे तो कितना हो जाएगा, एम बराबर बताइए कितना हो जाएगा, अगर ग्यारह लेंगे तो एम बराबर चार हो जाएगा, ये पॉसिबल है। तो एम का वैल्यू फोर हो गया, एन का वैल्यू टू हो गया, तो आप निकाल लो, दो का स्क्वायर चार और चार का स्क्वायर सोलह, सोलह चौके चौंसठ, सिक्सटी फोर आपका उत्तर। अगला क्वेश्चन देखेंगे क्या दिया गया है। The base of a triangle is increase by forty percent, by what percentage should its height be increase so that the area increase only sixty percent. आपको पता है एरिया क्या होता है ट्रायंगल का, half into B into H होता है। इसको कितना बढ़ा दिया गया, सिक्सटी परसेंट बढ़ा दिया गया है। कब, जबकि आपका बेस को आ, बेस को ना, जब बेस, हाँ, जब आपको बेस को कितना बढ़ाया गया है, तो बेस को बढ़ाया दिया गया है सेवन बाय फाइव, मतलब फोर्टी परसेंट। तो एच निकालना है, तो यहाँ से सब कुछ कट करोगे तो क्या निकल जाएगा, फाइव से फाइव भी कट हो जाएगा, हाफ भी कट हो गया, बी सब एच कट हो गया। तो आपको क्या दिख रहा है, एट और सेवन, सेवन से कितना हो गया, एट हो गया, मतलब कितना बढ़ा है, one upon seven, one upon seven का वैल्यू फोर्टीन पॉइंट टू नाइन आपका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ये क्वेश्चन भी रिपीट की ही किया गया है। एक ट्रायंगल है आपके पास, ठीक है, पी क्यू आर और एंगल बाइसेक्टर इस दोनों का आपको मिल जाता है पॉइंट you पर, ठीक है, यहाँ पॉइंट you पर। अब बोला है क्यू यू आर दिया गया है सिक्सटी नाइन डिग्री, तो आपसे एंगल पी पूछा गया। आपको पता है क्या होता है formula, ninety minus A by two equal to Q U R होता है। क्यू यू आर आपका दिया गया sixty nine minus A by two ninety, ऐसा दिया गया है। यहाँ से सॉल्व करेगा तो ए बराबर कितना आ जाएगा, फोर्टी टू, तो ये आपका उत्तर हो गया। देखिए ये क्वेश्चन रिपीट किया गया है इलेवन अप्रैल से, मैं देख रहा हूँ कि इलेवन अप्रैल से लेकर अभी तक डीआई में ये चेंज डेटा नहीं की गई, डेटा वही दी जा रही है। पूछा गया है आपसे कि what is the percentage of employed youth in the state A and E together. A में एम्प्लॉयड, देखिए ये जो ग्रे कलर की है ये आपकी यूथ की है, जो शेडेड है ये आपकी एम्प्लॉयड यूथ की है, ठीक है। तो पूछा गया है कि what is the percentage of employed youth in the state A and E taken together. देखिए ए में कितनी एम्प्लॉयड है, जो यूथ जो एम्प्लॉयड है टेन पॉइंट फाइव है। ई में कितने हैं, ई में आप देखेंगे सेवन पॉइंट, सॉरी ई की बात की जा रही है, ई में कितनी है, ई में यहाँ आठ है, मतलब अट्ठारह पॉइंट फाइव क्या हो गया आपके एम्प्लॉयड यूथ हो गया। What is the percentage of employed youth in the state, और टोटल पॉपुलेशन कितनी हो गई है, यहाँ बारह हो गई है, यहाँ नौ हो गई है, मतलब कितनी हो गई है, इक्कीस हो गई है। यही तो कहा गया है, कुछ अलग तो नहीं कहा गया यहाँ पर आपको, ठीक है। इतनी सी बात आपको कही गई है, इतनी सी बात समझ में आ गई आपको। इतनी सी बात कही जाने का क्या मतलब है कि आपको इसका परसेंटेज निकाल देना है, मतलब गुना में आप सौ लगा दीजिएगा। आप देख रहे हैं डिविजिबल नहीं है तो आप लिख सकते हैं अठारह सौ पचास बटे में इक्कीस। ऑप्शन देखेंगे सब अट्ठासी का मल्टीपल आपको ज़्यादा दिखेगा, तो आप इक्कीस को अट्ठासी से गुना करके चेक कर लेंगे। इक्कीस को अट्ठासी से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, मतलब ये हो जाएगा आठ आठ चौदह का चार हासिल एक आठ आठ, मतलब ये हो जाएगा अठारह सौ अड़तालीस। तो अठारह सौ अड़तालीस इक्कीस से आठ बार में हो जा रहा है, मतलब आप लिख सकते हैं अट्ठासी इक्कीस ऊपर में दो, ऊपर दो किसका है ये, तो ये आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन एक बार देख लेंगे। बोला गया है सत्रह हज़ार छः सौ पचास रुपया किसी इन्वेस्टमेंट में बैंक में दिया जाता है जिसमें साढ़े आठ प्रतिशत की वार्षिक दर से आपको इंटरेस्ट बताना है पाँच वर्षों के लिए साधारण ब्याज पे। तो सिंपली आपको पता चल रहा है साढ़े आठ का मतलब क्या होता है, आठ पंचे चालीस है, पाँचों के बीस, बयालीस परसेंट आपसे पूछा जा रहा है। तो एक सौ बयालीस परसेंट आप निकालेंगे किसका, सत्रह छः सौ पचास का, बटे में आप सौ कर सकते हैं, ठीक है। पाँच से कट जाएगा, पाँच से दो बार में, पाँच से तीन बार में, पाँच से दो पचपन पच्चीस, पाँच तिहाई पंद्रह, दो से कट जाएगा इकहत्तर बार में, तो आप गुणा कर लीजिए, तो तीन सौ तिरपन को इकहत्तर से गुणा कर लीजिए, इकहत्तर तिया तिया के दो सौ तेरह, तो ये आपका कितना हो जाएगा, ये आपका एक मिनट चेक कर लेते हैं, या नहीं तो फिर आप एक काम और कर सकते हैं। आपको दिख रहा है कि सत्रह छः सौ पचास है, ये आपका दस परसेंट हो जाएगा, तो इसको अगर चार परसेंट निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, चार मतलब चालीस निकालेंगे तो सत्रह चौके अड़सठ, पैंसठ चौके दो सौ साठ, ये आपका हो जाएगा सात हज़ार साठ रुपया, ठीक है। ये आपका क्या हो गया, ये आपका चालीस प्रतिशत हो गया है। इसी का अगर चार से अगर मतलब ये आपका दस प्रतिशत था, इसको अगर चार से आप डिवाइड कर देंगे तो कितना निकल जाएगा आपका, टू पॉइंट फाइव निकल जाएगा। चार चौके सोलह, चार चौके सोलह, चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार पंचे बीस, तो ये आपका हो गया चार सौ इकतालीस रुपया पच्चीस पैसा। जोड़ दीजिए पॉइंट टू फाइव, एक छः सात दस का जीरो, वहाँ से एक पाँच और सात, सात हज़ार पाँच सौ एक रुपया आपका इंटरेस्ट हो गया। आपका अमाउंट पूछा गया है तो सत्रह हज़ार पाँच छः सौ पचास रुपये इसमें आप जोड़ देंगे, एक पाँच छः पाँच ग्यारह के एक हासिल छः पंद्रह पाँच हासिल एक दो सौ, two five one five one point two five, तो पॉइंट टू फाइव ऑप्शन में नहीं है तो पच्चीस एक सौ इक्यावन। आप इतना गुना जोड़ घटाव से बच भी सकते हैं, इस तरीके से कर लेंगे यूनिट मेथड से तो भी आपका आंसर काफ़ी जल्दी आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे। बोला गया है कि एक आपका त्रिभुज है जो कि इंस्क्राइब्ड है सर्कल के अंदर में, त्रिभुज का नाम है एम एन और पी, ठीक है, पी, और बोला गया है कि एम एन एम की एम पी के बराबर में है और इसका लेंथ है सिक्सटीन रूट फाइव और अदर वाले का लेंथ है बत्तीस। बोला गया है इसका सरकम रेडियस बताइए कितना होगा, ये आपसे कैपिटल आर पूछा गया। तो पता है वो फॉर्मूला, आर बराबर A B C by four delta होता है, डेल्टा मतलब एरिया होता है। ये समधि समद्विबाहु त्रिभुज है तो आप इसको मिलाएंगे तो ये ये बराबर हो जाएगा। मतलब यहाँ से आप कह सकते हैं पाइथागोरस लगा के कि ये अगर सोलह है, ये आपका सोलह रूट फाइव है तो ये आपका बत्तीस हो जाएगा। तो आप एरिया मतलब क्या हो गया, एरिया मतलब ये फोर इंटू सोलह इंटू बत्तीस, ये आपका एरिया हो गया। ऊपर में ए बी सी मतलब सोलह रूट फाइव इंटू सोलह रूट फाइव इंटू में आपका सी कितना है तो बत्तीस से बत्तीस से बत्तीस सीधे कट जाएगा, चार से चार चौके सोलह, सोलह से सोलह चल जाएगा, root five into root five into four, पाँच चौके हो गया बीस। क्वेश्चन खत्म। अगला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए इस क्वेश्चन को एवरेज का आप दो तरीके से कर सकते हैं, या तो जनरली आप गुणा करके करो या डेविएशन से कर लो। मैं डेविएशन से बता दे रहा हूँ, सॉरी, छियालीस नंबर का एवरेज आपका फिफ्टी पॉइंट फाइव है और पच्चीस नंबर का एवरेज आपका पैंतालीस है और आपका अठारह नंबर का एवरेज जो है छप्पन बताया गया है। ये देखेंगे पचास पॉइंट फाइव से कितना कम है तो आप कहेंगे फाइव पॉइंट फाइव कम है। ये कितना ज़्यादा है तो फाइव पॉइंट फाइव ज़्यादा है। ओवरऑल डेविएशन कितना हो जाएगा तो पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस है, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, एक सौ सैंतीस पॉइंट फाइव ऊपर डेविएशन हो जाएगा। इसका डेविएशन कितना हो जाएगा, अठारह पंचे नब्बे, अठारह पंचे नब्बे, निन्यानवे हो जाएगा। ये पॉजिटिव का, ये नेगेटिव का, घटा लेंगे एक सौ अड़तीस पॉइंट फाइव आएगा नेगेटिव का। अब क्या बोला गया है कि the twenty eight number is sixty seven and twenty six to twenty seven को निकाल लिया, निकाल दिया गया। मतलब ये जो तीन नंबर में से एक नंबर निकाल दिया गया है, फिर आपसे पूछा गया है, देख लीजिएगा तीन नंबर का एवरेज कितना हो जाएगा तो पचास पॉइंट फाइव से क्या एक सौ इक्यावन पॉइंट फाइव हो जाएगा। ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। ये आपका एक्चुअली अड़तीस पॉइंट फाइव होगा, ठीक है, अड़तीस पॉइंट फाइव। और इसमें अड़तीस पॉइंट फाइव अगर जोड़ दे देंगे तो क्या हो जाएगा, एक सौ नब्बे हो जाएगा, जिसमें से एक ठो नंबर निकाल लिया गया, सड़सठ तो निकाल लिया गया, तो बचा कितना, एक सौ तेईस बच गया। वास्तव में दो नंबर अगर निकलता, अगर सेम नंबर निकलता, सेम एवरेज का, तो कितना निकलता, एक सौ एक निकलता, लेकिन निकल कितना गया है, निकल गया है एक सौ तेईस। कितना ज़्यादा निकला है तो बाईस ज़्यादा निकला है। नुकसान कितने को हुआ है, दो नंबर घट गए, चवालीस नंबर बचा ना, चवालीस पे नुकसान हुआ है, तो मतलब एक बटे दो, मतलब पॉइंट फाइव का नुकसान हो गया है। तो पहले फिफ्टी पॉइंट फाइव था, पॉइंट फाइव घटा देंगे तो पचास आपका उत्तर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देंगे। नहीं तो एक तरीके से आप और भी कर सकते थे, आप ये दोनों गुना करेंगे, यहाँ लिख लेंगे जो आएगा, ये दोनों गुना करके लिख के उसको माइनस कर देंगे और सिक्सटी सेवन घटा देंगे, फिर उसको फोर्टी फोर से डिवाइड कर देंगे तो भी आपका उत्तर पचास ही आएगा। नेक्स्ट बोला गया है कि कोई नंबर बताइए जो कि सात घटाने पे पंद्रह, चौबीस, अट्ठाईस और बत्तीस से डिविजिबल हो जाए। तो सबसे पहले आपको पंद्रह, चौबीस, अट्ठाईस और बत्तीस का क्या निकालना पड़ेगा, एलसीएम निकालना पड़ेगा। निकाल लीजिए, पंद्रह चौबीस का तो ठीक है आपका एक सौ बीस हो गया, एक सौ बीस, अट्ठाईस और बत्तीस का आप एलसीएम निकाल लीजिए। किससे करेंगे, चार से कर देते हैं, चार से तीस, चार से अट्ठाईस, चार अट्ठे बत्तीस, और किससे चले जाएगा, चार से ही कर देते हैं, चार से दो से करेंगे तो पंद्रह सात चार, और किसी से जाएगा क्या ये बताइए, किसी से जाएगा तो बताइए हमको।
बताइए। और एक किसी से जाएगा नहीं, आप लोग तो बोलते नहीं है। एलसीएम निकाल लो, कितना हो जाएगा, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, चार दूनी आठ दूनी सोलह, एक सौ पाँच गुने सोलह कितना हो जाएगा, सोलह पंचासी का जीरो छः जीरो तीन और तीन, तैंतीस सौ साठ। तो तैंतीस सौ साठ आपका एवरेज हो, मतलब एलसीएम हो गया। एलसीएम हो जाने के बाद जो नंबर होगा क्या होगा, तीन सौ साठ, तैंतीस साठ गुने एन प्लस सेवन के फॉर्म में होगा। आपको ऑप्शन में दिख रहा है सब लगभग दस हज़ार के करीब में ही है। तीन हज़ार को तीन से गुना करेंगे तभी दस हज़ार के करीब आएगा। तो तैंतीस सौ, तीन सौ छत्तीस को आप तीन से गुना कर दीजिए, मतलब एन की जगह पर धीरे थ्री रख दीजिए, क्या हो जाएगा, छः तीन अठारह का आठ अस्सी लाख तीन तीन नौ दस का जीरो, हाँ तीन तीन नौ दस, दस हज़ार सत्तासी, अस्सी प्लस सात जोड़ देंगे दस हज़ार सत्तासी आपका उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए ध्यान से। एक शॉपकीपर है जो कि कुछ डिस्काउंट देता है, क्या देता है, डिस्काउंट देता है अट्ठाईस प्रतिशत का। उसके बाद उसको प्रॉफिट तीस प्रतिशत का होता है और उसको गेन होता है थर्टी पॉइंट नाइन पैसे का। मतलब सीपी कितना हो गया, तीस को इसे इक्वेट करेंगे तो एक सौ तीन रुपया सीपी हो गया। प्रॉफिट कितना हो गया, थर्टी पॉइंट नाइन्टी का प्रॉफिट हो गया, मतलब टोटल कितना हो गया, one three three nine zero हो गया। ये उसका बहत्तर परसेंट के बराबर में है, ठीक है। तो इसको आप डिवाइड कर देंगे, सौ से गुना कर देंगे तो आपका एमपी आ जाएगा। एमपी पूछा गया था। इसको आप कैसे डिवाइड कर सकते हैं, एक तो दो से चला जाएगा, दो से भी कंप्लीटेड डिविजिबल है नहीं ये, तो आप एक काम कर सकते हैं, इसको कैसे कर लेंगे, अप्रॉक्सीमेट ले लेंगे इसको आप। देखिए एक सौ चौंतीस एक सौ तीन तो होगा नहीं, डाउट आपको इसमें और इसमें आएगा कि ये दोनों में कौन सा हो सकता है, ठीक है। तो इसको अगर आप लगभग दो बार में लेके जाएंगे तो कितना, दो बार में ग्यारह कम आ रहा है, तो मतलब दो सौ भी तो होगा नहीं, दो सौ से नीचे होगा और लगभग बारह तेरह नंबर नीचे होगा। तो एक ही ऑप्शन आपको बच रहा है एक सौ छियासी, ये आपको उत्तर हो जाएगा। अदरवाइज ये डेसिमल में आएगा डिवाइड करने से, ठीक है। ये क्वेश्चन दिया गया है, इसमें क्या कर सकते हैं आप, इसमें आप क्या कर सकते हैं, इसमें आप एक काम कर सकते हैं, इसको लिख सकते हैं zero point nine plus zero point seven का whole cube minus zero point nine minus zero point seven, कोई दिक्कत। सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट नाइन का क्यूब, मतलब देखिए जीरो पॉइंट नाइन का क्यूब जीरो पॉइंट सेवन का क्यूब तो कट ही जाएगा, इससे बचेगा क्या, बचेगा आपका थ्री ए बी और ए प्लस बी, ये अल्टरम आपका बच जाएगा। तो थ्री ए नौ सौ तिरसठ, तिरसठ तिया छः तिया एक सौ अस्सी, तो कितना हो जाएगा, छः तिया एक सौ अस्सी तीन नौ, वन पॉइंट एट नाइन हो जाएगा। ए प्लस बी कितना है तो वन पॉइंट सिक्स है, इसको गुना करेंगे तो आ जाएगा। देखिए गुना करेंगे तो ऑप्शन जा सकते हैं, तीन अंक के बाद डेसिमल आएगा, ठीक है।
एक ही ऑप्शन में है और पॉजिटिव आंसर आएगा, नेगेटिव तो हो नहीं सकता, तो ये हो सकता है। अदरवाइज जब गुना कर लेंगे सोलह नौ एक सौ चौवालीस कर देंगे, यहाँ से पता चौदह सोलह ठीक सौ अट्ठाईस और आठ दो दस सोलह एक सोलह चौदह तीस, तो आप गुना भी कर सकते हैं, थ्री पॉइंट टू फोर ही आएगा। ऐसे भी डायरेक्ट ऑप्शन आप जा सकते थे क्योंकि नेगेटिव आंसर होगा नहीं, तीन डेसिमल के बाद होगा, तो यही एक ऑप्शन था। देखिए क्वेश्चन रिपीट ही किया गया है, मतलब ये डेटा रिपीट की गई है। डेटा में क्या दिया गया ध्यान से देखिएगा। डेटा में दिया गया है कि टोटल एक सप्ताह में दस हज़ार पाँच सौ केक की बिक्री होती है। अब देखिए क्या दिया गया, फ्राइडे को चार अनुपात तीन की बिक्री होती है, जिसमें चार आपका वैनिला है और तीन आपका चॉकलेट है। तो बोला गया है पहले फ्राइडे का निकाल लीजिए, फ्राइडे कहाँ गया, ये फ्राइडे दस प्रतिशत, दस हज़ार पाँच सौ दस प्रतिशत कितना हो जाएगा, एक हज़ार पचास हो जाएगा। अभी एक हज़ार पचास में चार आपका ये है, सात आपका ये है, तो सात से डिवाइड करेंगे तो सात पंचे पैंतीस, पैंतीस चौके कितना हो जाएगा एक सौ चालीस। एक मिनट, चार तीन सात, सात से डिवाइड करेंगे तो सात एकम सात, सात पंचे पैंतीस, सो ये पंद्रह आएगा ना, तो छः सौ आपका ये हो जाएगा, छः सौ आपका क्या हो जाएगा वैनिला, और पंद्रह तीन पैंतालीस, चार सौ पाँच आपका हो जाएगा चॉकलेट। अब बोला गया वैनिला का दाम नौ रुपये करके था, नौ चौके छत्तीस सौ रुपये यहाँ से आ गया। अरे ये क्वेश्चन कहीं ना कहीं, ये क्वेश्चन पर डेटा के साथ रिपीट किया गया। ये क्वेश्चन आप I think एक दो शिफ्ट पहले वाले शिफ्ट देखोगे ना तो ये same question same data repeat किया गया, मतलब ये तो चेंज भी नहीं किया गया। उसमें भी रेट दस रुपया दिया गया था, तो चॉकलेट दस रुपया का दिया गया था ना, तो then total amount earn by the vanilla cake and chocolate cake on the Friday. अच्छा इसमें कुछ चेंज किया गया क्या? नहीं नहीं कुछ चेंज नहीं किया गया। ये आपका एक्चुअली नौ रुपये था ना, छः नंबर चौवन सौ रुपये इसका हो जाएगा और चार हज़ार पचास रुपये इसका हो जाएगा, फिर पैंतालीस इसका हो जाएगा, तो कितना हो गया जीरो जीरो नाइन और नाइन, तो ये आपका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, मतलब ये क्वेश्चन सेम रिपीट कर दिया, थोड़ा चेंज करना चाहिए था I think. छः हज़ार चार सौ पाँच, अच्छा एक मिनट, यहाँ पे अगर रेट अगर दस रुपया दिया गया है और आइसक्रीम हमारा चार सौ पाँच आया था, तो चार हज़ार पचास रुपये होना चाहिए, यहाँ चौवन सौ रुपये होना चाहिए, जीरो फाइव फोर नाइन ये आंसर आना चाहिए ना। I think ये क्वेश्चन भी रॉन्ग कैटेगरी में जाएगा गाइज, इसको मैं चेक कर लूँगा बाद में। ठीक है, फिलहाल अगर ये सेम क्वेश्चन पहले में दिया गया था आप वहाँ से भी चेकआउट इसे कर सकते हैं। ठीक है, ये क्वेश्चन को मैं एक बार फिर से शॉर्ट वीडियो में डिस्कस कर दूंगा। मैं इसे लिख लेता हूँ। ये कौन सा शिफ्ट का क्वेश्चन है? ये 13 अप्रैल की क्वेश्चन है ना, 13 April shift third question number 12। मैं इसे शॉर्ट वीडियो में डाल दूंगा एक।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे क्या दिया गया, what is the ratio of total exports of car of type A in 16 और 18। देखिए बता दूं कि ये आपकी ब्लू वाली ए है, मैरून वाली बी है। 16 18 की बात की जा रही है तो ये आपकी 16 में 275 थी, 18 में 300 थी, मतलब 575 हो गई। By total exports of the car पंद्रह और सत्रह, बी में पंद्रह, पंद्रह में थी 250, सत्रह में थी 275, तो कितनी हो जाएगी ढाई सौ, ढाई सौ, पाँच सौ पच्चीस हो जाएगी, ठीक है। और ऐसे भी ये 1 और 3 में जाएगा तो आपका ये ऑप्शन हो जाएगा, मतलब 22 23। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे। बोला गया what is the number of the student who obtained less than 200 marks is what percentage less than the number of student who got 400 और ओवर मार्क्स। यहाँ आपको दिख नहीं रहा होगा सही से, लेकिन ये मुझे भी नहीं दिख रहा है। ये 150 लिखा हुआ है, ये 200 लिखा गया है, 250, 300, 350, 400 लिखा गया है, ठीक है। ये यहाँ 30 लिखा गया है। तो क्या बोला गया था, जो 200 से कम मार्क्स प्राप्त करते उसका नंबर 3 है, जो 400 ज़्यादा प्राप्त करते उसका नंबर 35 है। ये लिखा गया है ना यहाँ पर, ये सही से विजुअल नहीं हो रहा मुझे, वो क्वेश्चन देखने दो आप, ठीक है। क्वेश्चन में दिया गया था कि आ, जो 400 नंबर प्राप्त किए, मतलब उनका नंबर 35 है, 35 लोग ऐसे जो 400 नंबर से ज़्यादा प्राप्त किए हैं और 30 लोग ऐसे जो 200 नंबर से कम प्राप्त किए हैं, दोनों का डिफरेंस का परसेंटेज पूछा था। तो डिफरेंस कितना हो जाएगा, 35 माइनस 30 मतलब और बटे में 35 इंटू हंड्रेड, ठीक है। मतलब क्या हो जाएगा फाइव बाई थर्टी फाइव, मतलब one by seven into hundred, जो कि 14.289% होता है, मतलब 14.3 आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेंगे। देखिए क्या दिया गया, sine square theta minus cos square theta minus three, तो आपको चेंज कर लो, मैं साइन कॉस को साइन में चेंज कर दूँ तो क्या हो जाएगा, ये ये हो जाएगा sine square theta minus one plus sine square theta minus three sine theta plus two equal to zero. मैं साइन को एक्स लिख देता हूँ, तो ये हो जाएगा two x square minus three x minus one plus one equal to zero. यहाँ से एक्स की दो वैल्यू आ जाएगी, एक तो वन बाई टू आ जाएगी, एक वन आ जाएगी। वन मैं ले नहीं सकता क्योंकि लेस देन नाइन्टी है, तो वन बाई टू आपका हो जाएगा, मतलब sine thirty theta equal to कितना आ गया थर्टी डिग्री। पुट कर दो, वन की वैल्यू तो वन ही है। सेक थर्टी कितनी हो जाएगी, सेक थर्टी हो जाएगी root three by two, sorry two by root three, हाँ सेक थर्टी कॉस का रिवर्स होता है, टू बाई रूट थ्री, ये हो जाएगी वन बाई रूट थ्री, तो कितनी हो जाएगी वन प्लस रूट थ्री, तो आपका आंसर है वन प्लस रूट थ्री।
बोला गया person can do one fifth of the work in three days, मतलब टोटल काम कितने में कर लेगा भाई साहब, टोटल काम कर लेंगे पंद्रह दिन में। B efficiency is half of the A, B जो है आधा काम करता है उसका, ठीक है। अब बोला गया कि how many days A and B working together can complete half of the work. चलिए बी की एफिशिएंसी मतलब अगर टोटल काम अगर तीस मान ले तो ये डेली दो काम करेगा तो एक काम करेगा, मतलब इसकी तीस दिन हो गई। बोला कि आधा काम कितना में करेगा, तीस काम टोटल है, आधा काम पंद्रह हो जाएगा, तीन मिल के करेंगे तो पाँच दिन में सलटा देंगे, मतलब पाँच दिन में काम कर लेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, लिखा गया पच्चीस थ्री प्लस फोर पी बट्टे में लिखा गया है साठ माइनस का लिखा गया चौबीस, जो कि उधर जाके हो जाएगा तीस, यही हो जाएगा ना गाइस, ठीक है, तीस हो जाएगा। अभी आप यहाँ से क्या करोगे, यहाँ साठ लिखने का कोई मतलब नहीं है, आप इधर लिख दो सीधा अठारह सौ लिख दो एक बार में, काम खत्म, ठीक है। तो पच्चीस से चला जाएगा ये, पच्चीस छक डेढ़ सौ, पच्चीस सत्ते और पच्चीस दूनी पचास, बहत्तर से तीन चला जाएगा तो बच जाएगा सिक्सटी नाइन बट्टे में फोर, तो सत्रह चौके अड़सठ और एक उनहत्तर, ये आपका आंसर हो गया सत्रह एक बट्टे चार। अब ये क्वेश्चन को देख लो आप, क्या ही बोलोगे, क्वेश्चन डेटा के साथ रिपीट किया गया है। ए इन्वेस्ट करता है इतना, मतलब टोटल इन्वेस्टमेंट अगर थ्री एक्स है तो इन्वेस्ट करेगा एक्स, बी इन्वेस्ट करेगा twenty five percent of the remaining मतलब जीरो पॉइंट फाइव, और सी इन्वेस्ट करेगा वन पॉइंट फाइव एक्स। अब बोला गया है टोटल प्रॉफिट दिस एक सौ छियासी, तो कितना प्रॉफिट होगा ए का, एक सौ छियासी को तीन से डिवाइड कर दो, तीन से अठारह इकसठ, तो तीन दूनी छः बासठ हो जाएगा ये, तो सिक्सटी टू। ए का हमने क्या मांगना था, तो सिक्सटी टू थाउजेंड प्रॉफिट हो जाएगा ए का। क्वेश्चन खत्म। अगर आपको काफ़ी तेज़ लग रहा होगा सॉल्यूशंस तो देखिए मैं ये क्वेश्चन सॉल्व करवा रहा हूँ, मैं कॉन्सेप्ट यहाँ नहीं सिखा रहा हूँ, ठीक है। कॉन्सेप्ट सिखाने के लिए मैं अलग वीडियो बना दूंगा आपको, वहाँ टॉपिक बाय टॉपिक करवा दूंगा, एक एक जो अच्छी क्वेश्चंस रहेगी, ठीक है। अभी मैं बस क्वेश्चन सॉल्व करवा रहा हूँ आपको। अगर एक क्वेश्चन मैं एक एक घंटा में सॉल्व करवा के दूंगा एक सेट, तो टाइम भी आपका बर्बाद होगा कहीं ना कहीं, इसलिए मैं तीस बत्तीस मिनट के अंदर आपकी जो क्वेश्चन है उसे सॉल्व करवा के ख़त्म करवा दे रहा हूँ, ठीक है। अब देखिए क्या बोला गया है, the surface area of the cylinder is this. Surface area क्या होता है, curved surface area two pi R H होता है, ये दिया गया छः सौ सोलह। बेस एरिया दिया गया है मतलब पाई आर स्क्वायर दिया गया थर्टी एट पॉइंट फाइव, ठीक है। तो what is the volume, volume क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच, मतलब अगर इस वाले में आप एच से गुना कर दो, एच से गुना कर दोगे पाई आर स्क्वायर एच हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। आप इसमें गुना कर दो या फिर आप एक काम और भी कर सकते हो। दूसरा बात ये, अगर इस वाले में टू पाई आर एच दिया गया है, इस पर अगर आप टू से डिवाइड कर दो और आर से गुना कर दो तब भी आपका वॉल्यूम निकल जाएगा, ठीक है। तो हमें हाइट निकालने की ज़रूरत यहाँ पर है नहीं, खाली हम लोग क्या निकालेंगे, हम लोग आर स्क्वायर निकाल लेते हैं। Thirty eight point five by twenty two multiply by seven कर देंगे तो बाईस एकम बाईस, आप पाँच तीन आठ ग्यारह दूनी बाईस चल जाएगा, ग्यारह तीन तैंतीस, ग्यारह पंचे ग्यारह तीन तैंतीस, ग्यारह पंचे पचपन चल जाएगा, ठीक है। अभी क्या लिखा गया है, ये three point five into three point five लिखा गया है, मतलब आर आपका थ्री पॉइंट फाइव आ गया। तो हम लोग क्या करेंगे, इस वाले फार्मूला को यूज कर लेते हैं, एच निकालने की आवश्यकता हम लोग को है नहीं। टू पाई आर आपकी थ्री पॉइंट फाइव फाइव आ गई, एच में हमें एक्चुअली इससे मतलब ही नहीं है, हमें छः सौ सोलह दिया गया है। हम लोग इसमें क्या करेंगे, हम लोग इसमें क्या किए है, दो से डिवाइड करेंगे और आर को गुना कर देंगे, मतलब आर हमारा थ्री पॉइंट फाइव से गुना करेंगे, दो से डिवाइड कर देंगे, इतना हम लोगों को करना है। दो से कर दो आप, दो तिया छः, दो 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 आठ, ठीक है, तीन तिया नौ सौ और पैंतीस से तो आपका हो जाएगा वन जीरो सेवन एट आपका आंसर, ठीक है, क्वेश्चन खत्म। सो गुना करोगे तो one zero seven eight point zero आएगा, तो आपको पॉइंट जीरो का मतलब है नहीं, तो आपका one zero seven eight answer. या फिर आप एच निकाल के भी कर सकते थे, बट एच निकालने की ज़रूरत है नहीं, अपने एच निकाले भी कर सकते हो। बोला गया कि x, x is the surface area and y is the volume of the sphere. तो वॉल्यूम देखिए, सरफेस एरिया क्या होता है स्फीयर का, आपका होता है फोर पाई आर स्क्वायर, और वॉल्यूम क्या होता है four by three pi r cube. Surface area को बोला है एक्स मानने और वॉल्यूम को बोला है वाई मानने, और वाई बराबर दे दिया फोर्टीन एक्स। अभी रेडियस निकालने बोला है तो आप क्या करो, सबको डिवाइड कर दो, ये एक्स से एक्स चला गया, फोर से फोर, पाई से पाई, आर स्क्वायर से आर क्यूब चला गया, तो आर बराबर कितना आ गया, चौदह तिया बयालीस, तो बयालीस आपका आंसर। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन देखेंगे, क्या दिया गया, the length of the shadow of the ground. एक कोई ट्री है, मतलब क्या समझते हैं, पेड़ है, हम लोग बचपन ऐसे पेड़ बनाते थे ना, ऐसे पेड़, तो एक ट्री है, इसका यहाँ पर कहीं शैडो बन रहा है, यहाँ पर सन होगा, ठीक है। चलिए जोक्स अपार्ट, एक ट्री दिया गया है, ट्री का हाइट आपका दिया गया फोर्टी फाइव मीटर और is height of forty five metre is fifteen root three metre. What is the angle of elevation of the sun. मतलब आपको पेड़ से दूरी दे दिया गया है, हाइट दे दिया गया है और आपसे एंगल पूछा है, तो एंगल मतलब लगा दो टेन थीटा बराबर forty five by fifteen root three, पंद्रह तिया पैंतालीस, तीन से चल जाएगा रूट थ्री, मतलब टेन थीटा बराबर रूट थ्री, या रूट थ्री आपको कब होता है सिक्सटी डिग्री पर। क्वेश्चन खत्म। अगला क्वेश्चन बोला गया एक शॉपकीपर है, क्या है, एक शॉपकीपर है, फोर्टी पीसेस ऑफ आर्टिकल को पचास रुपये पर आइटम में ख़रीदता है और पैंतीस पीसेस को बीस परसेंट के प्रॉफिट में बेच देता है। मतलब पैंतीस पीसेस पर उसका बीस परसेंट का प्रॉफिट हुआ, पचास रुपये खरीदा था तो बीस परसेंट मतलब पच्चीस दूनी दस, मतलब उसे दस रुपये की इधर प्रॉफिट हो रही है, मतलब टोटल साढ़े तीन सौ की प्रॉफिट हो गई। और द रिमेनिंग आइटम को पाँच, द रिमेनिंग फाइव आइटम्स को, फाइव आइटम्स को क्या करता है वो सोल्ड टेन परसेंट लॉस, मतलब टेन परसेंट लॉस का मतलब क्या, पाँच रुपये के लॉस पे बेच देता है, माने पाँच रुपये हो गया टेन परसेंट, तो मतलब पचम पच्चीस, ये आप घट जाएगा, उसके पॉकेट में कितने आ गए, तीन सौ पच्चीस रुपये आ गए। बोला क्या गया है, find is overall profit, find is overall profit इसमें बोला गया है आपको, ठीक है। बात समझ में आई, बता पाओगे कितना हो गया, तीन सौ पच्चीस रुपये उसने कमाया, लगाया कितना था, पाँच चौके बीस, दो हज़ार रुपये उसने लगाया था, सौ से गुना कर दो आप, ये ये चला गया, दो से काटोगे तो सोलह पॉइंट एक सौ बासठ पॉइंट फाइव, एक पॉइंट और आगे घसक जाएगा तो सोलह पॉइंट टू फाइव, मतलब सोलह पॉइंट टू फाइव परसेंटेज की उसे प्रॉफिट हुई है। आपका आंसर ये रहा। अगला क्वेश्चन देख लो क्या है, देखो इसको मल्टीप्लाई है, कॉस स्क्वायर से डिवाइड करने बोला है, तो कॉस स्क्वायर यहाँ भी लगा दो, कॉस स्क्वायर यहाँ भी लगा दो, तो क्या बन जाएगा, sec phi minus tan phi का होल स्क्वायर, यहाँ वन बाई कॉस क्या बन जाएगा, sec phi, sine by cos क्या बन जाएगा, टेन, प्लस का टेन फाई का होल स्क्वायर, ये क्या बन जाएगा अल्टीमेटली वन, आपका आंसर वन। ये कोई ट्रायंगल दिया गया जो कि सिमिलर है, अब बोला गया है चौंसठ तो आठ ले लेंगे, एक सौ उनहत्तर तो तेरह ले लेंगे, ए बी दिया गया मतलब ए बी ये वाली दी गई है दस, बी सी दी गई है इतनी, निकालना क्या है पहले उसको देखेंगे। पी आर आपको निकालने बोला गया है, क्या गया पी आर आपको निकालने बोला गया है, तो पी आर मतलब क्या ये और ए, तो हमको ए और सी चाहिए होगा। ए सी कितना दिया गया है, ए सी ए सी सोलह दिया गया है, तो सोलह बटे एक्स कर देंगे, आठ दूनी सोलह तो तेरह दूनी छब्बीस, छब्बीस आपका आंसर, ठीक। बोलता है एक पर्सन है जो कि ट्रैवल करता है, एक पर्सन है जो कि फाइव एक्स डिस्टेंस को पाँच किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ट्रैवल करता है, मतलब फाइव एक्स बटे पाँच, एक्स डिस्टेंस को पाँच से ट्रैवल करता है, प्लस फोर एक्स डिस्टेंस को सिक्स से ट्रैवल करता है। टोटल उसे लगते हैं एक सौ बारह मिनट, एक सौ बारह मतलब ऐसे करके साठ से लिख देंगे, ठीक है। तो आप लिख सकते हैं यहाँ से ये तो बारह और में चल जाएगा, पाँच दूनी दस और पाँच दूनी दस, सॉरी ये हमने गलती कर दी है ना यहाँ पर, बस इसे आप सॉल्व कर लो, क्या हो जाएगा, एलसीएम ले लो इसका, एलसीएम हो गया तीस, छः पचम पच्चीस एक्स प्लस सिक्स एक्स प्लस पाँच चौके बीस एक्स इक्वल टू यहाँ भी है छप्पन बटे तीस हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा फिर पच्चीस है ना, ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी चालीस चालीस, ये तीस हो जाएगा एक्चुअली, यहाँ पे तीस एक्स हो गई है, तो कुल मिला के कितना हो गया, तीस पचास छप्पन, छप्पन एक्स बटे तीस बराबर छप्पन बटे तीस, तो एक्स बराबर कितना आ गया वन। पूछा गया था क्या, what is the total distance. Total distance कितना था दोस्त, five x plus x, six x plus ten x था। एक्स का वैल्यू वन है, मैं टोटल डिस्टेंस टेन हो गया। यहाँ पे होता है आपका सेशन ख़त्म। मैंने ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन ये भी कंप्लीट करवा दिए। 13 April शिफ्ट 3 थी, यहाँ तक सारे शिफ्ट खत्म हो गए। अभी तक मैंने आपके कितने कंप्लीट करवा दिए, 11 की, 12 की, 13 की, टोटल 9 शिफ्ट कंप्लीट हो चुकी है अभी तक। Okay, thanks for watching this video. हाँ, न्यू है then make sure subscribe and press the bell icon. मैं बोल रहा हूँ कि चैनल न्यू है तो ग्रो करने में हेल्प होगा ये। ओके, जय हिंद, वंदे मातरम, have a good day, thank you.